खेलो दोस्तों मैं हूँ दिनेश के वोरा आप सबका स्वागत है निउस टाइम में यानि की रोजी रोटी में वीकली प्रोग्राम हमारा दोस्तों आप जानते हैं और इस वीकली प्रोग्राम को पूरा करने के लिए हमेशा हमारे साथ जो हमारे वित्र होते हैं वो है नयन प सुक रेडी और अल्रीड उसके उसकी डिसकेशन शुरू हो गए हमारे लास्ट एपिसोड में भी था इसमें और मेरे कहल से नेक्स्ट में भी रहेगा तो अगले दो तिन एपिसोड उसी के उपर चलने वाले हैं खास दोर से बजट के उपर क्योंकि वो हमारी डेली की जो दि प्रोल डीजल हो, एडिबल ओयल हो, खाने पीने की चीज़े हो या बाकी घर गरस्ती की जो चीज़े होती हैं खास तोर से उसके सासा जो हमारी इंकम भी है उसमें कुछ थोड़ी बहुत बच्चत हो जाए कहीं न कहीं तो वित्त मंत्री हमारे उपर थोड़ा सा रहम कर दे बलकि रहें समय पर करें, खास तोर से जो मध्यम वर्ग है या निम्न मध्यम वर्ग है या जो गरीब व्यक्ति है उनके उपर थोड़ा सा अगर कुछ रहत मिल जाती है तो बहुत अच्ची बात है तो इंकम तो बड़ी नहीं है वेजिस बड़े नहीं है लेकिन चीजों के दाम इंफलेशन महंगाई बहुत बढ़ गई चीजों के अंदर इसमें भी कोई शक्वली बात नहीं है साथ में कुछ बाते हो रही हैं कि अमीर बहुत जारा अमीर हो गए है तो उनके उपर कुछ वेल्थ टेक्स वापिस लाने की बाते भी हो रही है लेकिन मैं समझता हूँ कि कॉपरेट्स को तो बहुत छूट मिल गी थी कुछ साल पहले कुछ सवाल लाक करूर तक की टोटल मिलाके लेकिन आम आदमी को क्या मिला था बाबा जी का ठुलू जो की कपिल शर्मा का शोवें बताया जाता है तो उबीद है कि इस बार कुछ हमें भी मिल जाएगा और गरीब को कुछ राहत मिलेगी मध्यमबर को कुछ राहत मिलेगी नहीं भाई कैसे हैं आप मैं बिलकुल ठीक हूँ और आपने जैसे कहा एक बैग्राउंड आपने बहुत अच्छा समझा दिया कि यह क्या सिचुएशन में बजेट हम लोग देखने जा रहे हैं और उसी के संदर्प में मैं समझ रहा हूँ कि बजेट का एक में काम यह होता है कि पूरे देश की इंकम कैसे आएगी और कैसे उस मेंसे करच होगे तो किसी भी सरकार को बजेट के द्वारा टेक्स के द्वारा रेवेण्यू इकठा करना और उसको मिनिग्फुली स्पेड करना उसका पूरा रोड मैप जो है वो हमें बजेट के द्वारा पता लगता और उसी के लिए budget की इतनी उत्सुप था इसी के लिए हम budget पे इतने तीन-चार episode कर रहे हैं तो ये जो budget है उसमें यदि आप छूट दे तो मैं चाहूंगा कि हमारे हिसाब से या मेरे हिसाब से कैसा एक dream budget हो जिससे की एक पंथ और दो काज हो मतलब एक तो ये कि tax revenue भी हो और दूसरा ये की जो inequality है जिसमें की हम लोग थोड़े से पीछे जा रहे हैं उसमें कैसे हम लोग अपने आपको आगे कर ले तक हमारे इस शो को हमारे एक शो को इस वह पाकिस्तान तो ये लोगों प्रतिक्रिया आ रही है तो exploring NYC आपके comment का बहुत बहुत शुक्रिया तो क्या उमीद करेंगे budget में क्या recommendation है नेन भाई मैं तो हाँ उमीद के अलावा आपने जैसे कहा कि वह dream budget क्या हो सकता है यह यह budget के दुआरा और हमारे पाकिस्तान के मित्र का स्वागत है और पाकिस्तान को तो हम खेर अपना कजिन मानते हैं हम लोग साथ में चले हैं साथ रहे हैं अभी थोड़े लोगों की तुझरा बताईएगा उसके जवाब देंगे तो पहले ही प्रतिक्रिया तो पाकिस्तान से ही आईए सर आपके लिए कि इतनी बढ़िया बात है और यह क्या यह जो आपने कहा उससे शो में और थोड़ी सी जान आ गई क्योंकि मैं और आप एक दूसरे को देखते रहते हैं पर अब एक कलपना में बैठ रहा है कि पाकिस्तान वाले कोई है भाई हमारे जो भी देख रहे हैं कोई बंगलादेश वाले हैं तो उससे हम लोगों को एक अलग सी एनरजी महसूस होती है जब हम यह बात करते हैं तो तो इसलि recommendation क्या है वित्मंत्री को मेरा recommendation यह है कि जब exam की income inequality की बात हो रही है तो हमारे tax के द्वारा हम ढोगों को एक पंथ और दो काज जैसा करना चाहिए कि हम tax भी इकठा करें पर वह tax के द्वारा income inequality भी कम करें तो इसिंग वो जो हो जाएगा तो तो बहुत बढ़िया हो जाएगा क्योंकि सिर्फ फिर आप इनिक्वालिटी को भी ध्यान में रखते हैं जब आप टेक्स रेविन्यू कलेक करते हैं वर्ना सिर्फ टेक्स रेविन्यू कलेक करने का मकसद हो तो उसका कोई मतलब नहीं रहता है तो मैं उसको मद्दे नजर देखते हुए और हमारा जो A.T.C. बाकी का work from home, standard deduction, ये वो सब मिलाके मैं करा हूँ, simplify करने के लिए up to rupees 10 legs, annual income, income tax should be zero. तो जो हमारे marginal income tax payer है, जो कि हमारे bottom वाले pyramid है, उनको इससे बड़ी राहत होगी और उनको फाइदा होगा. और मैं समझ रहा हूँ कि इसके द्वारा जो हमारी revenue कम होगी, वो हम लोग 1 करोड के उपर की income पे tax को 50% कर दे. और ये कहीं देशों में है, कहीं advanced देशों में भी है. अभी हमारी currently हम लोग जो 5 करोड के उपर 42% effective tax rate करते हैं. उसकी लाग की income tax free बना रहे हैं, उससे जो revenue loss होगा, उससे कहीं ज़्यादा भरपाई हो जाएगा जब हम एक करोड के उपर 50% tax की बात करते हैं. जो हमारे rich people है, जो एक करोड वाले हैं, उनको एक लाग, दो लाग रुपे से इतना फरक नहीं पड़ेगा. जितना की एक 5-10 लाग रुपे जो कमाता है, उसको अपने amount बचने से पड़ेगा. बिल्कुल आपर सही का. ये income tax के अलावा, दिनेश भाई, मेरा ये कहना है कि हम लोगों को wealth tax जो हमने 2016 में हटा दिया था, उसको दुबारा लाने का सोचना चाहिए. इंडिया में हमारे पास fortunately rich लोगों की संख्या बहुत बढ़ रही है. पिछले साल we have 42% jump in that. सो हमारे billionaires थे, अब उसका 142 number पे इजाफा हो गया है. ये लोग जो भी start-up हो, unicorn हो, बड़ी companies हो, वो जब कमाते हैं, तो ये समझे कि उसमें सब Indians का योगदान है. यदि कोई reliance आगे बढ़ता है, तो उसमें जीओ खरीदने वाले हर एक रोजी रोटी हमारा देखने वाला एक आदमी जो laborer है, एक आदमी जो चाई बेच रहा है, थेला चरा रहा है, उसका एक contribution है. उसने reliance को बनाया है, जो reliance है आज, या उसने जो हमारे 142 billionaires बने हैं, उसमें उसका योगदान है. तो मैं समझ रहा हूँ कि उन लोगों तक ये wealth कैसे हम लोग transfer करें, कोई inequality कैसे कम करें, तो जदी हम wealth tax introduce करते हैं, और even one or two percent wealth tax हम लोग introduce करते हैं, तो मैं समझ रहा हूँ कि जिसके पास 7500 करोड रुपया है, उसको 500 करोड रुपय से फरक नहीं पड़ता है. और जो जो unicorn बने हैं, उन्होंने overnight IPO के द्वारा या उनकी equity placement के द्वारा अपने आपको बहुत धनी पाया है, और उसमें से मेरे खाल से राज्य का, देश का और हमारे रोजी रोटी देखने वाले जो एक आम आदमी है, उसका हक है. और ये पैसे मैं समझ रहा हूँ कि जो भी wealth tax से हम इकठा करें, मेरे हिसाब से मोटा-मोटी कहीं 30-40,000 करोड रुपे, इससे मिनिममम आने चाहिए, higher side पे वो 60-70,000 करोड रुपीज हो सकते हैं, ये पैसे हम लोगों को ring fence करने चाहिए, ताकि ये पैसे कहीं सडक बनाने में, कहीं कोई airport बनाने में, कहीं कोई bullet train करने में ना खर्चा हो जाए, इस money should be used only and only for uplifting these poor people, जो हमारे 50% Indians है, जिनकी income 4000-5000 के बीच में है, उन लोगों के लिए ये पैसे use होने चाहिए, उसके साथ हमारी estate duty भी पहले हुआ करती थी, जो कि inheritance tax है, जब कोई एक rich आदमी यदि 500 करोड रुपे अपने family के लिए छोड़ जाता है, तो जब भी वो छोड़ता है, तब estate duty कहीं देशों में है, हमारे यहां भी थी, फिर नाबुध हो गई, उसके कारण भी थोड़ी सी inequality बढ़ गई, तो मैं समझ रहा हूं कि जो estate duty फिर introduce कर देंगे, तो उसके द्वारा भी जो pay करता है, उसको हट नहीं होगा, जिस आदमी के पास 100 करोड, 200 करोड रुपे अपने inheritance मिलता है, उसको कहीं अपना 2-5 करोड देने में इतना हट नहीं करेगा, जितना कि वो फाइदा करेगा, जो हमारे bottom of the pyramid है, उनके लिए, तो मैं समझ रहा हूं, wealth tax, tax, estate duty, और साथ में जो हम लोग income tax का, यदि slab का rationalization करें, तो उसके द्वारा मेरे खाल से कहीं, जो भी 75,000 क्रोड वगरा आएगा, वो poor लोगों के लिए बहुत ही काम लगेगा, और मैं समझ रहा हूं कि इससे 2 काज होंगे, एक तो हम लोग अपना tax revenue करेंगे robust, और दूसरा वो पैसा inequality कम करने में जाएगा, जो poorest of the poor है, हमारे जो दरिद ननायन लोग है, उन लोगों की जिन्दगी बहतर बनाने में ये पैसा use हो गए, अब ये आजकल बहुत लोगों को confused है, सरकार भी confused कर रही है, वो clear stand ली ले रही है, और इस किसम के stand हमारे जो पडोसी देश है, वहां से भी निकल कर आ रहे है, जो बांगला देश है, पाकिस्तान है, शिरिलंका है, नैपाल है, तो यहाँ पर clarity नहीं आ रही है, तो यहाँ पर आप finance minister से क्या उमीद करेंगे, पहली फर्वरी को जब वो budget ले के आए, कि भी लोगों को assure करें कि cryptocurrency पे क्या निरने लेना है, क्या decision लेना है क्या उनको, इसके बारे में क्या करेंगा है, आपने बहुत सही यह प्रस्न छेड़ा है दिनेश भाई, और यह हमारे सब के जहन में है, देखिए, cryptocurrency आज stock market से भी ज़्यादा important हो गई है, उसका penetration और बढ़ गया है, जितने हमारे stock market में investor नहीं है, उससे ज़्यादा investor हमारे crypto वाएं, crypto में है, और crypto में average investment कहीं 50,000, 25,000, 75,000 रुपे, SIP के द्वारा, जो हर आदमी छोटा है, वो हर महीने अपने crypto खरीदता है, 100 रुपे का, 500 रुपे का, 1000 रुपे का, 5000 रुपे का, उन सब का ज़्यादा contribution है, और यह contribution अब stock market से बढ़ गया है, और अभी तो इसका legal status भी clear नहीं है, तब हमारे इतने investor है, तो सोचिए इसकी potential क्या है, stock market जो इतने सालों से formal, litigate, formal अपना legal structure के बाद नहीं कर पाया, वो crypto ने कुछ एक साल में without legal structure करके दिखाया है, और अब वक्त आ गया है, मेरे खाल से हमारी last parliament session में भी हमारे लोगों की منशा थी, सरकार की منशा थी कि उसका act बना के रख दे, पर मैं समझ रहा हूँ, जब तक act नहीं आता है, तब तक भी budget में मैं चाहता हूँ कि finance minister at least अपनी policy की एक window खोले, अपना जो खयाल है उसकी window खोले, क्योंकि अभी ये हो रहा है कि Reserve Bank of India बोल रही है कि हम लोग बिल्कुली इसको ban कर देंगे, कुछ एक लोग बोल रहे है कि नहीं ban होगा पर जो almost marginal crypto है वो ban होगी पर main जो crypto है which is technology based और asset based वो नहीं ban होगी और ये सब अस्मन जस्में लोग invest कर रहे हैं पर सरकार को एक रुपया tax नहीं मिल रहा है मैं कहना हूँ इतना तो करिए कि जो इतना काम हो रहा है उस पे taxation के लिए एक simple rule तो कर दीजी कि जो भी आदमी crypto का बहुत ज्यादा कारोबार करता है जिसके लिए crypto एक व्यवसाय है business है उसको business income के तौर पे treat करके 30% ले लीजिए और मेरे आप जैसे आदमी कि जो वैसे में इनका कुछ अलग करते है जिनकी total income का 50% crypto से नहीं आता है जैसे stock market में करते है उनका ये capital asset में गिनिये और उनको 10 या 20% जो भी आपका capital gain है वो लीजिए पर जो हर रोज करता है हर रोज उसका trading करता है जिसके more than 50% income crypto से आती है उसको 30% करके जो basic share market के taxation के rules है वो लगाके at least उसको tax ambit में लाईए फिर आप act बनाईए बाकी का होगा तब भले बात होगी पर at least अभी लोग कर भी रहे हैं unregulated भी है risk भी ज्यादा है regulatory authority नहीं है और सरकार भी tax गवा रही है तो it's a lose-lose situation at least इसको वो situation में ले आएं ताकि हम लोग at least उस पे tax पाएं और tax भरता है तो इंसान भी अपने आपको एक legitimate activity करता है वो समझ रहा है और जल्दी से जल्दी हो सके तब उसका act ले आए ताकि ये जो है we are already late और अब वक्त गवाने की बात नहीं है हम लोगों को extend लेके at the earliest act बना के और तब तक हमारे budget के द्वारा clarity लाने का time आ गया है यहाँ पर हमारे कुछ और भी questions आ रहे हैं और उसमें हमारे एक तनुईर एहमत सहाब है और वो लिखते हैं कि आपका show हमें बहुत पसंद आता है और बीजेपी सरकार ऐसे क्या step ले कि जिससे की economy बहतर हो जाए तो कुछ language कुछ थोड़ी सी confusing है लेकि मुझे लगता है उनका मतलब ये है और पाकिस्तान से एक और शक्स हमारे लिखते हैं कि आपके द्वारा जो प्रोग्राम में facts and figures पेश किये जाते हैं वो बिलकुल true है South Asia के बारे में तो इसके लिए इट्स वर्थ लिस्निंग टू नायन पारिक ची तो ये आपके लिए compliment आया है तो हमारे दूसरे तन्वीर अहमत साब का कहना कि बीजेपी गवर्मेंट को ऐसा क्या करना चाहिए कि कुछ economy बेहतर शेप में हो जाए यानि कि शद आम आदमी की शेप भी थोड़ी बेहतर हो जाए देखा जाए तो ने अहमत साब और दूसरे हमारे पाकिस्तानी भाईया उनका शुक्रिया कि आप देखते हैं आप सराते हैं आप हमको एनरजी देते हैं ताकि दिनेश भई और मैं जो अपना बेस्ट है वो निचोड के इस प्रोग्राम में रोजी रोटी के द्वारा आप तक पहुंचाते जो इस सरकार का भी है कि जो भी बिच्रा हुआ आदमी है जो सबसे weakest of the link है उसको कैसे हम मजबूत करें उसको कैसे हम अपना जो भी कारेकरम है वो पहुंचाए वो ऐसे होता है कि जैसे हमारे family में यदि एक लड़का अच्छा करता है एक लड़का थोड़ा सा अच्छा नह भी जो यह इसमें मन्थन है वो यही है कि यह budget कैसे आम आदमी हो का रोजी रोटी देखने वालों का जो हमारे bottom of the pyramid है उनके प्रश्ण को कैसे हल करें और इसी के लिए हम बोल रहे हैं कि यह कोई जो rich है उनसे tax ले के हम लोग कैसे poor लोगों की जिंदगी बहतर बनाएं और उसके अलावा crypto के अलावा मैं एक education का matter लेना चाहता हूं कि हमारे यहां इंडिया का जो एक आम आदमी होता है जो एक medium income वाला group होता है वो भी अपने बच्चों को विदेश में पढ़ाने की कोशिश करता है और उसके लिए अपनी जिंदगी की पूरी जो investment है पूरी saving है व और इसके लिए उसको इतना ज्यादा खर्चा होता है कि मेरे ख्याल से वो सब almost they lose their whole life saving because वो बच्चों को बाहर पढ़ाने बेचते हैं जो दुबाई में अभी अच्छा प्रयोग हुआ है कि उनकी जो academic educational city है उसमें they have invited the world's best universities in Dubai and वो जो डिगरी देंगे वो डिगरी वो जो अमेरिका में डिगरी दे रहे campus उसके बराबर होगी मैं समझ रहा हूँ हमारी अभी हम लोग Bombay में एक ऐसे campus या एक ऐसा special economic zone जैसे बनाया था ऐसे special education zone क्यों न बनाये जहां कि हम विदेश की best universities को Harvard को अमार्ण को बागी के universities को पॉइंट मुझे बड़ा पसंद आया कि special economic zone for education बना दिया जाए यह तो बहुत अच्छा idea है और मुझे लगता है कि मैं तो मैं भी एक आपकी तरह teacher ही हूँ आप तो बंगलादेश में जाके पढ़ाते भी हैं universities में तो मुझे लगता है कि अगर एक ऐसा special economic zone खोल दिया जाए जो कि जहां पे international colleges हों और universities हों तो यह तो एक बहुत बड़ा लाजवाब का idea है आपका यह मुझे बड़ा पसंद आया मुझे लगता सरकार इस बात को सुनेगी तो इसको कहिना करें इंप्लिमेंट करें इस बात को मुझे दिनेश भई इसमें दो फाइदे लगते हैं एक तो यह कि हम लोग जो foreign currency हमारी यूज करते हैं जैसे मैंने अपने बेटी को पढ़ाने के लिए अभी लंडन में है वो तो जो फीज करती है उतना ही खर्चा उसके रहने में बाकी में होता है और यह सब foreign exchange हमारे यहा जाती है वहां तो उसके बाद दो साल की पढ़ाई के बाद दो साल का अनुबव लेती है तो उसके बाद brain drain के form में मेरे ख्याल से हमारा यूथ जो है जो brightest है जो brilliant है जो अच्छा है वो कहीं विदेश में चला जाता है तो यदि हम यहां लाते हैं education और campus तो उनको बाहर जान जो possible brain drain है वो भी इससे कम हो जाता है क्योंकि यह लोग जो यहां है यहां पढ़ेंगे फिर वो likely है कि इंडिया में रहेंगे और इंडिया में अपना जो brain का power है वो देंगे और इंडिया में एक बहतरीन जैसे unicorn बन रहे हैं जैसे बाकी के startup बन रहे हैं वैसे इंडिया की economy म इंडिया का youth, इंडिया का brilliant जो brain power है वो यहां योगदान दे वो दोनों तरीके से मैं समझ रहा हूँ जैसे अगले हमने session में बोला था कि वो एक पंथ दो काज कि आप tax भी collect करे और inequality भी कब करे ऐसे यहां भी आप एक तो अपना revenue जो foreign exchange revenue है वो भी आप वहां वियाई नहीं करते हैं और अपना brain drain भी बचाते हैं तो ऐसे मैं समझ रहा हूँ special educational zone कैसी जैड को इंडिया में करने का वक्त आ गया है कुछ facility हम expect कर सकते हैं A.T.C. बगारा के अंदर कुछ थोड़ा बहुत improvement हो जाए या मकानों के लोन होते हैं उसके base पे कुछ ज्यादा छूट मिल जाए ताकि लोगों को एक incentivize किया जा सके budget में अपने मकान बनाएं और उनको उसके उपर कुछ benefit भी मिल जाए income के अंदर ऐस loan में incentive है वो कहीं 50,000 रुपया बढ़ा है और repayment का ये दोनों का कहीं 50,000 रुपया बढ़ाने की बात है A.T.C. का 1,500,000 रुपय से 2,000,000 रुपय करने की बात है और मैं समझ रहा हूं उसके साथ-साथ हमारे जो salary class है रोजी रोटी देखने वाले उसमें भी standard deduction कहीं हम लोग क करते हैं तो आपका standard deduction इसलिए बढ़ना चाहिए क्योंकि आप घर का पंखा यूज करते हैं घर electricity यूज करते हैं घर की चाय पीते हैं अब office में जाते हैं तो अलग बात है कि आपका वहाँ जाने की बात खर्चा नहीं है इसमें आप अपना घर का कोई furniture अच्छा बनाएंग क्योंकि आपका समय जो है वो घर से आपका service देने में रहता है तो मैं समझे रहा हूं की वर्क्रो मोम के कारण वाइफाई भी यूज़ करते हैं साथ में वाइफाई यूज़ करते हैं बिल्कुल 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 और घर के बाकी के लोगों थोड़ी असुईदा होती है क्योंकि आपका एक इंफ्रास्रक्टर इसके प्रती यूज़ हो जाता है वो वहां आ नहीं सकते है उसको बाकी कमरे में बैठना पड़ता है एक थोड़ी इसी व्यवस्ता रखनी पड़ती है मैं समझ रहा हूँ इस सब के कारण स्टांडर्ड डिड़क्शन को कहीं इस बार तो बढ़ाने का बिल्कुल हम लोगों को सोचना चाहिए इसके साथ मैं सोच रहा हूँ कि लॉंग टम कैपिटल गेन में भी कुछ करने का टाइम आ गया है क्योंकि स्टॉक मार्केट अच्छे चल रहे पर हमारे यहां हम लोग जब लॉंग कैपिटल गेन नहीं था तब स्टी इंट्रूइस किया था अब हमारे यहां सिक्यॉरिटी ट्रांजेक्शन टेक्स भी है और LTCG भी है मैं समझ रहा हूं दोनों में से एक को नाबूद करने की गुझाईश है या तो LTCG निकल जाए या STT निकल जाए दोनों रखने का कोई पॉइंट नहीं है उसका एडवांटेज नहीं है पिरकुल आपने सही कहा और हमारा एक प्रोग्राम लास्ट जो आएगा ब इंगेज इमरान फॉर दा बिजनस बेनिफिट फॉर इंडिया तो सेंटरल एशिया तो वो शाद पाकिस्टान की भी बात कर रहे हैं कि वो बातचीत नहीं होती है आपसमें बिल्कुल भी मैं समझ रहा हूं कि एक सियासी मुद्दा है पर डायलोग मेरे कहाल से हमेशा ही फ इसके द्वारा एक संभावनाएं बहुत जादा खुल जाती है पर ऐसा है कि हम देखते हैं कि कभी-कभी फैमिली में भी कोई अनबन हो जाए तो बेटा बाप से बात नहीं करता भाई-भाई से बात नहीं करता तो थोड़े टाइम के लिए कभी-कभी वो misunderstanding के कारण अपने आप का गुसा जो है बाहर नहीं निकल जाए उसके कारण दोनों चुप रहते हैं और थोड़े से एक बतलब एक तनावसा हो जाता है मैं समझ रहा हूं कि इसका actual उपाई यही है कि दोनों पक्स अपने द्वारा बातचीत करें बैठें और ये भी जो थोड़ा सा कहीं कोई मन मुटाब है कोई कहीं मिसंडरस्टेंडिंग है कोई कहीं गलत फहमी है तो उसको बाहर रखे उसको सुल्टाए और इसके बाद दोनों बैठके बात करें मेरे क्याल से हम तो अल्मोस कजिन्स की तरह हैं इंडिया और पाकिस्तान तो साथ साथ रहे हैं और ये मेरे क्याल स से संभावना है कभी भी यह हो सकता है और हम तो रोजी रोटी के कारेकरम में देखते हैं कि दिनेश भाई जो भी मुद्दा लेते हैं वो कहीं जाके एक दो वीक में चार वीक में असर लाता है ये भी आपने मुद्दा चेड़ा है तो मैं समझ रहा हूँ कि इसके द्वारा इसको भी कहीं वाचा मिली है और आगे इसके रिजल्ट आ जाए तो मुझे बिल्कुल ही इससे सर्प्राइज नहीं होगा। जो इफेक्टिव होता है पहली जुलाइज से 30 जून कासि पांगलादेश का तो उनका बजबेट जून महीने में आता है पाकिस्तान य Yi जून महीने में आता है और नेपाल का बजबेट थोड़ा दे गीह इसाफ से चलता है तिथी इसके घृत कहले से स्टार्ट होता है तो क पुरी 35,000 करो टका पर जो की उनके रिवेन्यू को आल्मोस 10% हो जाता है तो ये मेरे लिए एक सर्प्राइज था कि उन्हें इतना पहले उसको उन्हें अनौन्स कर दिया है देखा जाए तो और वो भी उसमें सेक्टरस भी बताएं अंदर के कि कहां कहां ये खर्चा करेंगे पावर्टी रिमूल कहां से होगा, विमेन के लिए कहां से होगा, बच्चों के लिए कहां से है और बहुत सारा, मुझे अच्छा लगा कि इसके उपर उन्हें अभी से एक बहस छेड़ दी है कि ये मनी कहां स्पेंड किया जाएगा ताकि लोग अपनी सला भी दे सके, एड सोशल सेक्टर का स्पेंडिक पहले से डिकलेर किया जा रहा है और उस पे शद एडवाइस भी मांगी जा रही है लोगों की, इसकी अच्छी बात इसलिए है क्योंकि बजेट का काम तो है अलोकेशन करना, पर हम देखते हैं एड़ एंड अफ दे येर की बजेट के मिलने वाला है, तो आपका इंप्लिमेंटेशन जो है, वो थोड़ा सा और डेफिनिटिव हो जाएगा, क्योंकि आप यदि एडवांस में पता रखते हैं, तो वो एडवांस में तयारी कर रखते हैं, और उनका फिर एक्चुल जो आप करना चाहते हैं, वो जो बजेट एल आपकी की बात आगे, तो गवर्मेंट डिपार्टमेंट को अपने आपको पुक्ता करने की जरूरत है, कि ये इतने पैसे कैसे स्पेंड करेंगे, देखिए, एलोकेशन हो जाते हैं, अभी भारत सरकार के रिजर्व बैंक ओफ इंडिया में कैश बैलेंस है, करीब 4.7 लेक लोड, तो पैसे की इतनी कमी नहीं है, जितनी हमारी एक्जिक्यूशन करने की तयारी की कभी-कभी कमी आ जाती है, तो इसलिए ये जो एडवांस वाला है, वो मेरे ख्याल से हेल्प करेगा, और हम भी इंडिया में हैं, मैं समझ रहा हूं कि हमारी एक्जिक्यूशन वो भी आगे बढ़ेगी ताकि हम लोग एक्जिक्यूशन काम फास्ट कर पाएं. अगले हफते, खास तोर से अगले सोमवार को हम आपसे फिर मिलेंगे, बजट से पहले के लाज शो में, तो अगर आपके कुछ सवाल होंगे, तो आप हमें जरूर लिखिएगा, खास तोर से हमारे सामने कमेंट कॉलम के अदर डालते हैं, तो हम उसको पढ़ना भी शुरू है, और आप लोग देख रहे हैं इतनी दूर से प्रोग्राम, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया भी बनता है, तो हमारे साथ बने रहिएगा, हम आपके लिए अच्छे-च्छे प्रोग्राम्स लेके आते रहेंगे, तो इनी शब्दों के साथ लेंगे विदा, और नैन भ झाल